नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि वालों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 26 अप्रैल से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। अब माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी खुशखबरी और बड़ी बड़ी सफलताएँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसी बड़ी बातें होंगी, कुछ ऐसे बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे जिसके कारण अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, वो बड़ी बड़ी खुशखबरी कौन कौन सी है, इसलिए आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा और जानकारी मिलेगी कि वो बड़ी खुशखबरियाँ कौन सी है। और वीडियो को पूरा देखने के बाद वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर अवश्य कर दें और कमेंट सेक्शन में लिख दें जय माता लक्ष्मी। दोस्तों, मिथुन राशि के जातकों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए कैसा रहेगा माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद। दोस्तों, आजकल के इस महंगाई भरे दौर में कौन नहीं चाहता मिथुन राशि के जातकों को उसके पास धन की कमी हो। हर किसी की एक ही चाहत होती है, उसके पास सभी इच्छाएं पूरी करने के लिए ढेर सारा धन हो, और जब ढेर सारा धन होगा तो ऐसो आराम की ज़िंदगी भी होगी। यदि बहुत सारा नहीं है तो कम से कम इतना धन है, धन हो कि वह अपना गुजारा कर सके। आज लोगों की ज़िंदगी में अगर रुपया पैसा नहीं है तो घर के बुरे हालात हो जाते हैं, उन्हें गरीबी का मुंह देखना पड़ता है। अगर आपके पास धन है तो हर क्षेत्र में कामयाबी मिलती है और घर में खुशियां छाई रहती है। आपके सारे बिगड़े हुए काम बनते चले जाते हैं। अगर आपके घर में धन है तो सारे काम बनते चले जाएंगे। और धन पाने के लिए कई लोग तो कड़ी मेहनत करते हैं, कुछ लोग तो छल कपट के द्वारा धन कमाने की चाहत भी रखते हैं और कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन ऐसे लोगों की शिकायत हो मिलती है कि धन उनके पास आता जरूर है, लेकिन वो धन कहीं न कहीं ऐसे रास्ते से चला जाता है कि उन्हें पता ही नहीं चलता। दोस्तों, धन सदैव ईमानदारी से कमाना चाहिए, वही सही काम आता है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर हो जाए तो उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। ये बात तो हम सभी जानते हैं, मिथुन राशि के जातकों की इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और किसी की गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकियों से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी जब परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक पड़ता है।
दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक 26 अप्रैल को एक ऐसा महासंयोग बन रहा है जो कि माता लक्ष्मी जी इस महासंयोग से मिथुन राशि के जातकों के ऊपर मेहरबान हो रही हैं। 26 अप्रैल को प्रबोधनी एकादशी है। जी हाँ दोस्तों, इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और भी कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं। 26 अप्रैल को प्रबोधनी एकादशी के दिन यानी कि विशेषकर शुभ योग बनने से माता लक्ष्मी जी की कृपा अब मिथुन राशि वाले जातकों के ऊपर हो रही है। अब इनकी सभी मनोकामनाएँ माता लक्ष्मी जी पूर्ण करने वाली हैं और इनकी कृपा से इन लोगों की किस्मत अब बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब मिथुन राशि के जातकों आपके घर में माता लक्ष्मी जी 26 अप्रैल को पधारने वाली हैं। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। 26 अप्रैल से अब आप राजा जैसे ज़िंदगी जीने का आपको अवसर मिलेगा। सुख सुविधा में वृद्धि होगी। गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। अनेक जगहों से आपको धन का विशेष लाभ होगा, जिससे आपके जीवन में अनेकों प्रकार की खुशियाँ आने वाली है। आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपका मानसिक रूप से धार्मिक भावनाओं का उदय होगा। आपके लिए यही संयोग बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायक साबित होगा। आपके जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे। आराम करने के लिए आने वाले दिन आपके लिए बहुत ही शानदार रहेंगे। पति पत्नी कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं। आपकी मुलाकात इसमें विलक्षण लोगों से हो सकती है। मिथुन राशि को आप इसमें दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करेंगे और लव लाइफ भी बहुत खूबसूरत रहेगी और शादीशुदा लोगों के लिए ये समय काफ़ी शानदार रहने वाला है। माता लक्ष्मी की कृपा से इसमें किसी नए बिज़नेस व्यापार की आप शुरुआत कर सकते हैं। नए कार्यों में आप उपलब्धियाँ प्राप्त करेंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से 26 अप्रैल से अब आपका पूरी तरह से जीवन बदल जाएगा, क्योंकि आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा, माता लक्ष्मी जी का वास होगा और माता लक्ष्मी कृपा से आपके घर में चारों दिशाओं से धन का लाभ होगा। अनेक प्रकार के धन संपत्ति अर्जित करते नज़र आएँगे। अनेक जगहों से आपको विशेष धन का लाभ होगा। जीवन में चल रही परेशानियाँ आपकी अब स्वतः ही दूर हो जाएगी। छब्बीस अप्रैल से आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। इसलिए तो कहा है कि मिथुन राशि के जातकों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि अब 26 अप्रैल से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलने वाला है। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। धन संपत्ति अर्जित करते नज़र आएँगे। विशेषकर आप नई उपलब्धियाँ आपको प्राप्त होंगी, क्योंकि कार्यों में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी, व्यापार में उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, नौकरी लगने की संभावना बन रही है। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। हर कार्यों में जो रुकावट चली थी वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएँगे, यानी विशेषकर बहुत ही शानदार समय रहने वाला है। बता दें कि नई जॉब लगने की संभावना बन रही है। नई जॉब में आपको तरक्की मिलेगी। हर संभव प्रयास इसमें जो भी करेंगे आपको उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। माता लक्ष्मी कृपा से मिथुन राशि को इसमें आपकी प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगे। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार दे सकते हैं। अच्छे कार्यों के लिए आप जाने जाएँगे।
उपलब्धियाँ कदम चूमती चली जाएगी, यानी कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, अच्छे प्रस्ताव और अच्छे लाभ आपको देखने को मिलेंगे। आपके कार्यों में जो रुकावट चल रही थी, वो कार्य अब आपके दूर होने वाले हैं। इसमें उपलब्धियाँ और मान सम्मान में वृद्धि होगी, सामाजिक प्रतिष्ठा में लोकप्रियता बढ़ेगी, वाणी पे मिठास आएगी, कद और आप का इसमें यानी कद भी बढ़ेगा समाज में और आपकी लोकप्रियता भी बढ़ेगी। प्रेम जीवन खुशियाँ, मधुरता आएगी, प्रगाढ़ता आएगी और वहीं पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। यानी कि इस समय पढ़ाई लिखाई पे मन भी लगेगा, शिक्षा का क्षेत्र काफ़ी उच्च रहेगा, शिक्षा के क्षेत्र में ऊंचाइयों पर रहेंगे। कई ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से अधूरे पड़े हुए थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास भी करेंगे। हर संभव प्रयास इसमें जो भी करेंगे, उपलब्धियाँ कदम चूमती चली जाएगी। यानी कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होता चला जाएगा। धन संपत्ति ऐश्वर्य के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं। चारों दिशाओं से आपको ख्याति मिलेगी। गाड़ी बाड़ी, गाड़ी वाहन का प्रयोग खरीदारी करेंगे, सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। राजाओं जैसी सुख सुविधाएँ मिथुन राशि को आपको मिलने जा रही है। माता लक्ष्मी कृपा से अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। यानी कि धन संपत्ति में वृद्धि तो होगी, साथ ही साथ नए निर्णय, नए फैसले ले सकते हैं। नए कार्यों में उपलब्धियाँ प्राप्त हो सकती है। यानी कि दिन दुगनी, रात चौगुनी तरक्की करेंगे और इसमें आपका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरे रहेगा, संतान प्राप्ति के प्रबल योग रहेंगे। अविवाहित जातियों के नए रिश्ते आएँगे, नए रिश्तों की चर्चाएँ हो सकती है। साथ ही साथ नए कार्यों में उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। जो कार्य अधूरे पड़े हुए थे, वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएँगे। इसमें माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बरसने से आपको कामयाबी और तरक्की से धन से मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए तो कहा है कि मिथुन राशि जातकों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 26 अप्रैल से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा, नए नए योग और लाभ देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जय माता लक्ष्मी साथी। वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।